खुशखबरी, संविदा कर्मी नियमितीकरण। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SP news 91 में। आप देख सकते हैं संविदा कर्मियों के नियमितीकरण के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है, जिसमें इस राज्य सरकार ने उच्च स्तरीय समिति की रिपोर्ट के बाद ही संविदा पर नियुक्त कर्मियों के नियमितीकरण पर होगा विचार। जी हाँ दोस्तों, जो उच्च स्तरीय समिति की जो रिपोर्ट पेश होने जा रही है, जो पेश होने वाली है, उसकी जो जब ये उच्च स्तरीय जो समिति है ये रिपोर्ट दे देगी, उसके बाद संविदा कर्मी की जो नियुक्ति है उनको नियमितीकरण पर सरकार विचार करने जा रही है। अब देखते हैं ये खबर किस राज्य की है। सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप जान पाएंगे कि आप किस तरीके से इस उच्च स्तरीय समिति को जल्दी से जल्दी रिपोर्ट पेश करा सकते हैं। सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। मैं आपको बता दूं, यदि आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि भविष्य में हमारे द्वारा डाली गई वीडियो आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंच जाए। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। उच्च स्तरीय समिति की रिपोर्ट के बाद ही संविदा पर नियुक्त कर्मियों के नियमितीकरण पर होगा विचार। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं, रांची की ये खबर है। राज्य सरकार मनरेगा कर्मियों के नियमितीकरण पर तत्काल फैसला लेने से परहेज कर रही है। विकास आयुक्त की अध्यक्षता में गठित उच्च स्तरीय समिति की रिपोर्ट के बाद ही नियमानुसार इनके नियमितीकरण पर कार्रवाई का निर्णय हुआ है। ग्रामीण विकास विभाग के अधिकारियों के अनुसार राज्य सरकार ने 18 अगस्त 2022 को ही सरकार के विभिन्न विभागों में अनुबंध व संविदा पर कार्यरत कर्मियों की मांग पर विचार के लिए विकास आयुक्त की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति गठित की है। यह संविदा कर्मियों के सेवा शर्त, सेवा अवधि, मानदेय सहित विभिन्न न्यायाधीशों के आलोक में सेवा नियमितीकरण की संभावनाओं पर अपना सुझाव देगी। ऐसे में समिति के प्रतिवेदन प्राप्त होने के बाद ही मनरेगा कर्मियों के नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि राज्य के मनरेगा कर्मी भी कई सालों से सरकार से नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं। इसके अलावा पीएफ, स्वास्थ्य बीमा, दुर्घटना बीमा इत्यादि की मांग इनके द्वारा की जा रही है। एक अगस्त को इन्होंने बड़ी संख्या में झारखंड विधानसभा के समक्ष धरना प्रदर्शन किया था। अब मैं आपको बता दूं कि अभी मानदेय का भुगतान मनरेगा के प्रशासनिक मद से होता है। केंद्रीय प्रायोजित मनरेगा योजना से भारत सरकार के निर्देशानुसार मनरेगा क्षेत्रीय कर्मियों के संविदा आधारित नियुक्ति के लिए सेवा शर्त में कर्तव्य नियमावली 2007 लागू है। इस नियमावली के अनुसार संविदा पर पदाधिकारी कर्मियों की नियुक्ति की जाती है। झारखंड में अभी लगभग 5000 मनरेगा कर्मी संविदा पर कार्यरत हैं। इनमें रोजगार सेवक, बीपीओ, लेखा सहायक, सहायक अभियंता, कनिक अभियंता, कंप्यूटर ऑपरेटर इत्यादि हैं। मनरेगा योजना के क्रियान्वयन का पूरा जिम्मा इन्हीं के हाथों है। मनरेगा मजदूरों को रोजगार उपलब्ध कराने में इनकी बड़ी भूमिका है। इन सम, इन संविदा पर नियुक्त कर्मियों के मानसिक मानदेय का भुगतान मनरेगा से संधारित छः प्रतिशत प्रशासनिक मद से किया जाता है। राज्य सरकार ने हाल ही में ही इन मनरेगा कर्मियों के मानदेय में वृद्धि भी की थी। तो इस तरीके से इसमें कहा गया है कि जैसे ही उच्च स्तरीय जो समिति है वो रिपोर्ट पेश कर देगी, उसके आधार पर जो संविदा कर्मी है उनको नियमितीकरण का जो तोहफा है सरकार देगी। तो अभी फ़िलहाल ये खबर सामने निकल कर आ रही है। जैसे ही कोई आगे ऑथेंटिक अपडेट निकल कर आती है तो आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले मिल जाएगी। धन्यवाद।